सैफ अली खान की बेटी Sara Ali Khan को लेकर एक किस्सा तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। एक बार Rohit Shetty ने Sara Ali Khan के लिए एक बात कह दी थी, फिर उनके चाहने वाले आग बबूला हो गए थे। उस वीडियो को देखने के बाद लोगों ने Rohit Shetty के साथ साथ Sara Ali Khan को भी ट्रोल किया। ये बात तो सभी जानते हैं कि bollywood में नेपोटिज्म के चलते स्टार किड्स बिना स्ट्रगल किए ही बड़े से बड़े बजट वाली मूवीज़ में काम कर लेते हैं। तो वहीं bollywood में बहुत सारे स्टार किड्स ऐसे भी हैं जिनके स्ट्रगल को लेकर लोगों ने उनका खूब ट्रोल किया, चाहे उनके माता पिता कितने भी बड़े स्टार हों। Sara Ali Khan का सोशल मीडिया पर पिछले कुछ समय से खूब मजाक उड़ाया जा रहा है, क्योंकि Rohit Shetty ने कपिल शर्मा शो पर बताया था कि कैसे Sara Ali Khan हाथ जोड़ते हुए उनसे काम मांगने आई थी। Rohit Shetty ने बताया कि सारा को इस तरह देखकर वो काफ़ी इमोशनल हो गए थे। इसके बाद उन्होंने कैसे फिल्म में लीड रोल ऑफर कर दिया। दरअसल ये वीडियो सोनी टीवी के शो the Kapil Sharma show का है, जिसमें Rohit Shetty, Sara Ali Khan और रणवीर सिंह फिल्म सिम्बा के प्रमोशन के लिए पहुंचे थे। वीडियो में Rohit Shetty Sara Ali Khan के नेचर और सादगी के बारे में बात करते नजर आ रहे हैं, जिसमें वो बताते हैं कि उन्होंने सिम्बा में Sara Ali Khan को क्यों कास्ट किया। Rohit Shetty ने कॉमेडियन कपिल शर्मा के एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि अगर वह अब स्टार बन गई है तो मैं बोल सकता हूँ। Sara Ali Khan डायरेक्टर के ऑफिस में आ गई और कहा कि सर प्लीज़ मुझे काम दे दो, और उन्होंने कहा कि तुम काम करो। हालांकि दोस्तों इस वीडियो के वायरल होने के बाद लोगों ने Sara Ali Khan को खूब ट्रोल किया और ट्रोल करने वालों का कहना है कि ऐसी सफाई देकर बेहतर टैलेंट को आगे लाना चाहिए। अक्सर देखा जाता है कि स्टार किड्स को बिना किसी टैलेंट के बड़े बजट की फिल्मों में काम करने का मौका मिल जाता है। जो लोग संघर्ष के साथ आते हैं उन्हें साइड रोल मिलना भी बहुत मुश्किल होता है और उन्हें काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है। वैसे क्या आप Sara Ali Khan को देखना पसंद करते हैं? आप हमें कमेंट बॉक्स में यस और नो लिखकर ज़रूर बताएं।